कोल आने से पहले ट्रू कोलर पर नोटिफिकेशन कैसी आ जाता है भारत की हर एक टेलिकॉम कम्पनी ने अपने रिचार्ज महंगे क्यों किये जानने के लिए बने रहना वीडियो के एंड तक नमबर वन वही माइक्रोवेव ओवन जिसकी कीमत आज कई डोलर है तो वही जब इसे बनाया गया था तो इसके इन्वेंटर को मातर बोनस के तोड़ पर दो डोलर दिये गए थे नमबर टू अगर आप सोचते हैं कि शिर्फ हूमन ही सपने देख सकते हैं तो आप गलत हैं मैं आपको बता दूँ एक चूहा भी सपने देख सकता है जी हाँ एक चूगों को ऐसे सपने आते हैं कि कैसे वो अपना खाना खा रहा है और कैसे वो जाल से बच-बच कर भाग र जादतर मैमल्स रैम स्लिप की एक साइकल से होकर गुजरते हैं जिसमें उनको सपने आने के चांस ज्यादा होते हैं नमबर थरी निस सो छाड़ में मर्सेडीज ने एक ऐसे कार काविश कार किया था जिसे जो इस्टिक से कंट्रोल किया जा सकता था वहीं कार अपनी सेंसर का इस्तिमाल कर ये भी पता लगा लेती थी कि दर्शल काल के अंदर कोन कहां बैठा है नमबर फाइफ अगर आप जोर से छीखते हो तो आपकी पसली में फ्रेक्चर हो सकता है वहीं अगर आप छीख को रोकनों की कोशिश की जाए तो आपकी दिमाग किन से फट सकती हैं और आप मर सकते हैं ये करने का कभी परियास ना करें नमबर फोर दोस्तो लोग अक्सर अपनी पैंट के पीछे वाले जे में फोन को रखते हैं और वो जब बैठते हैं तो फोन प्रेशर को जेल नहीं पाते और तूट जाते हैं इसी कहल सेमसंग ने निकाल लिया है सेमसंग ने फोन की डूरेबिलिटी को चेक करने के लिए रोबोट को जीन स्वेहनाई और उनकी पैंट में फोन को डाल कर टेस्ट किया गया नमबर 6 आजकल आपने देखा होगा कि मोटरफाइकल की हेडलाइट बन नहीं होती दरसल दोस्तो सुप्रीम कोर्ट की आदिशा अनुसार 2017 से जिन दो पैंयों वानवाई बनेंगी उन सब में इंजन ओन होते ही हेडलाइट ओन की जाएगी इसका फाइदा ये होगा कि दिन कोलर का इस्तमाल करते हैं तो आपने भी ध्यान दिया होगा कि पिछले कुछ समय में जब कोई फोन आता है तो उससे पहले ही यह एप आपको नोटिफिकेशन बेज देता है कि इस व्यक्ति का कोल आने वाला है दर्शल कंपनी कस्टमर की इंटरनेट का इस्तमाल करती है और दो आपने सडक के किनारे यह लाइट जैसी चीज चमकते जरूर देखी होगी लेकिन क्या आप जानते हैं इसका यूज क्या होता है दरसल इन्हें रोड स्टर कहा जाता है यह एक इंडक्टर का काम करता है जिसे रात की समय गाडियां चलाने में आसानी होती है और जिसे य 25 परसेंड तक महेंगे कर दिये हैं और इसका कारण है जियो जियो ने बहुत कम डामों में अपनी शेवाएं शुरू की थी इसके बाद तीन वर्सों में ही इस कंपनी के यूजर्स की संख्या 40 क्रोर तक पहुंच गई और दबाव में आकर प्राइवेट कंपनियों को भी अपने प्लान सस्ते करने पड़े जिसे कंपनियों को बहुत बड़ा लोस हुआ अब इन कंपनी को कहना है कि प्लैन बढ़ाने से ही इनका घाटा कम होगा